बहुत सारे हथकंडे अपनाने के बाद ये इनका हाल है बीजेपी आरएसएस का। बहुत सारे कैंडिडेट्स को खड़े नहीं होना दिया गया, बहुत सारे कैंडिडेट्स को धमकी दे के, बहुत सारे लोगों को केस लगा के, बहुत सारे लोगों को जेल में डाल के इलेक्शन को अफेक्ट करने की कोशिश की गई है कि हमारे खिलाफ कोई उठे नहीं।
हाँ हाँ हाँ।
तो उसके बाद जो ईवीएम मशीन्स है उसके अंदर भी धांधलेबाजी करने के बाद ये जो अगर हालात है तो आगे आने वाले टाइम में इनको जनता से बहुत मुँह तोड़ जवाब मिलेगा। ये मंदिर मस्जिद लड़वाने वाला जो इनका जो एजेंडा है वो नहीं चलेगा। चुनाव के अंदर चाहे जितना धांधलेबाजी करके, जोड़ तोड़ करके, गठजोड़ करके सरकार बना भी ले, लेकिन ये सफल नहीं होगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHit AWaz और मैं हूं रंजय कुमार और आज हैं हम JANTAR MANTAR पे और JANTAR MANTAR पे आज यूएपीए को लेके विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं कि यह जो एक असंवैधानिक कानून है उसको जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए और उसी मुद्दे पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं राजवीर कौर। मैम, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
जी, थैंक यू।
मैम, आप लोग ये विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो आ, क्या मुद्दे हैं इसमें आपके पूरे जो है?
हमारा मुद्दा ये है कि आज 6 जून है और भीमा कोरेगांव करके केस फाइल किया गया था और उसमें मतलब 16 लोगों को अरेस्ट किया गया, जिसमें से जो फादर स्टैन स्वामी की जेल के अंदर ही डेथ हो, हो चुकी है।
हम्म।
मतलब एक तरह से कस्टोडियल डेथ है, ये सरकार के द्वारा मारा गया, उनको कत्ल किया गया है।
हम्म। हम्म।
तो हम हमारी ये मांग है आज के दिन कि आज छः साल हो गए हैं भीमा कोरेगांव के अंदर जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, चाहे कोई कोई प्रोफेसर है, कोई वकील है, कोई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, है ना, मतलब बहुत सारा वकीलों को अंदर डाला गया।
हम्म।
तो हमारी ये डिमांड है कि छः साल तक क्यों ट्रायल नहीं किया गया? अगर केस में कुछ दम है, अगर हिंसा हुई, हिंसा भड़काई गई, जिन्होंने पहली बात तो जिन्होंने हिंसा किया उनके ऊपर कोई केस नहीं फाइल किया गया, जबकि मतलब वहाँ पे एफआईआर रजिस्टर करवाने के लिए लोग पहुँचे, जिन्होंने मारा लोगों को, थ्रेट दिए, मारा भी, और उसकी बजाय जो लोग इसका विरोध कर रहे थे हिंदुत्व ग्रुप्स का कि आप लोगों के अंदर दंगे मत भड़काओ, लोगों को बांट के आपस में मत लड़वाओ, उन्हीं के ऊपर केस डाल दिया गया और उन्हीं को जेल में डाल दिया गया। हमारी ये मांग है कि छः साल हो गए विदाउट ट्रायल उनको जेल के अंदर रखा गया, उनको बिना शर्त रिहा करना चाहिए और यूएपीए को रद्द करना चाहिए, क्योंकि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट जो है वो एक तरह से गैर संवैधानिक है, क्योंकि उसके अंदर जो जो जिसको जिसके ऊपर केस लगाया गया उसी के ऊपर डाल दिया जाता है कि आप साबित करो कि आप आप कैसे बेगुनाह बेगुनाह हो। तो एक तरह से संविधान के अंदर जो क्रिमिनल क्रिमिनल एक्ट्स हैं उसके अंदर की जो आत्मा है कि भाई अगर आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा है तो जो इल्ज़ाम लगाने वाला है वो साबित करेगा कि आपने क्या क्राइम किया है, है ना। तो ये बिल्कुल उल्टा कर दिया गया है। तो एक तरह से ये असंवैधानिक जो यूएपीए है उसको रद्द करना चाहिए और इसके अंदर जितने भी जेलों के अंदर अनट्रायल चले बिना जो लोग हैं उनको जे, जेल से बाहर किया, किया जाना चाहिए।
या, कानून में ये अधिकार है एक आम नागरिक का कि उसको बेल दिया जाता है, लेकिन यूएपीए में किसी को भी बेल नहीं दिया जा रहा, तो इस पर क्या कहेंगे?
बिल्कुल, जस्टिस Delayed is justice denied, है ना। तो मतलब एक तरह से अगर आप इतना लंबा लटका रहे हो, प्रोफेसर जी एन साई बाबा को 10 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि इनको रिहा कर देना देना चाहिए, जो भी कोई भी एविडेंस नहीं है, जो भी एलिगेशंस है उस पर कोई भी वो साबित नहीं हुआ है। तो दस साल कोई जेल के अंदर रहा है तो आपने तो उसको बिना किसी कसूर के जेल के अंदर दस साल उनकी ज़िंदगी चली गई, तो उसको उसकी भरपाई कोई नहीं कर सकता है। तो छः यही भीमा कोरेगांव के अंदर हो रहा है, छः साल ट्रायल विदाउट ट्रायल लोग लोग अंदर हैं, तो एक तरह से मतलब उनको बिना मतलब साबित किए उनको सज़ा दी जा रही है। उसके बाद अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जैसे साईं बाबा के केस में हुआ, अगर 10 साल के बाद उनको ये बोला जाएगा कि ठीक है ये केस जो है वो अपने आप ही आ, मतलब नहीं सस्टेन कर रहा है, तो फिर इसका क्या फ़ायदा। एक तरह से जो बोलने वाले, जनता की आवाज़ बनने वाले, दलितों, आदिवासियों, मजदूरों, किसानों की आवाज़ बनने वाले जो लोग हैं, कार्यकर्ता है, प्रोफेसर है, वकील है, उनको अंदर डाल दिया गया, उनकी लाइफ चली गई। लोगों की आवाज़ को दबाने की एक कोशिश है हमारी, हमारा ये मानना है, और इसको तुरंत बंद कर देना चाहिए अगर हम ये मानते हैं कि ये देश डेमोक्रेसी है।
मैम, हमारी जनता जो है इसमें कई लोग इस कानून के बारे में नहीं जानते, तो हम चाहते हैं कि आप इस कानून के बारे में थोड़ा बता दें जो हमारे व्यूअर्स हैं कि ये कानून क्या है। बिल्कुल।
ये कानून एक तरह से देश के अंदर टाडा पोटा रहा है, पहले हिस्ट्री में भी टाडा पोटा अलग अलग जगह पे लगाया लगाया गया कि जहाँ पे कुछ कुछ स्ट्रगल है तो उसको दबाने के लिए। तो उसमें मतलब इसका अगर आप नाम से ही देखेंगे अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट है, जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जैसे देशद्रोह, देशद्रोह का जो कोई केस है उसके ऊपर लगाया जाता है।
गैर कानूनी गतिविधि।
लेकिन यहाँ पे अगर मोदी सरकार का कोई क्रिटिसिज्म कर दिया जाता है तब भी यूएपीए, मतलब वो देशद्रोही हो जाता है। अगर ये बोल रहे हैं कि हम लोगों को मंदिर मस्जिद में नहीं लड़ना है, हम लोगों को स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल चाहिए, बेरोजगारी खत्म होनी चाहिए, भूखमरी महंगाई खत्म होनी चाहिए, तब भी उनके ऊपर यूएपीए लगा दिया जाता है। ये, ये सोच के, मतलब ये बोल के कि ये देश को बदनाम कर रहे हैं, है ना। टूल किट वाला मामला देख लीजिए आप, ये सी एन आर सी वाला, सरकार कोई कानून लेके आ रही है, उसका हम विरोध कर रहे हैं कि आप धर्म के आधार पे नहीं डिसाइड कर सकते कौन इस देश में रहेगा कौन नहीं रहेगा, है ना। तो अगर हम उसका विरोध कर रहे हैं तब भी हम देशद्रोही हो जाते हैं। तो एक तरह से जो सोचने समझने वाले लोग हैं, जो सवाल उठाने वाले लोग हैं, वो सारे देशद्रोही हैं। तो यूएपीए एक तरह से उन आवाज़ों को बंद करने के लिए बनाया गया और इसका कोई भी मतलब इसका रोल नहीं है डेमोक्रेटिक।
2019 में इसमें एक बहुत बड़ा संशोधन किया गया कि सिर्फ शक के आधार पे और जो ऐसी संस्थाओं से जुड़े लोग हैं पहले उन पे केस नहीं बन पाते थे, वो दूसरा संगठन बना के फिर अपना काम करते थे, तो वो उस प्रावधान को चेंज कर दिया गया, तो उस पर क्या कहेंगे?
जी, पहले ये होता था कि कोई आतंकवादी एक संगठन है, आपने पहले से वो लिस्ट आउट कर रखा है कि ये लिस्ट है जिनको हम लोग गैर कानूनी ऑर्गेनाइजेशंस मानते हैं, अगर उससे जुड़ा हुआ है या फिर मतलब एक्चुअल में उसमें ये था कि सिर्फ जुड़ा हुआ नहीं, मतलब ये सुप्रीम कोर्ट का भी ये है कि अगर कोई सिर्फ जुड़ा हुआ है या मेंबर है उसके आधार पे उसको जेल में नहीं डाला जा सकता जब तक कि वो कोई हिंसक कार्रवाई में शामिल पाया नहीं जाता है। तो लेकिन इसको चेंज कर दिया गया, उसको चेंज कर दिया गया कि कोई इंडिविजुअल भी देशद्रोही हो सकता है। आप मतलब ये हमारा सवाल है, जैसे मैं वो एक आम जो नागरिक हूँ, अगर मैं, मैं कुछ एक आइडिया रखता हूँ कि ये सरकार ये सरकार यहाँ पे गलत है, तो मुझे आतंकवादी घोषित किया जा सकता है। तो एक इंसान कैसे आतंकवादी हो सकता है देश के अंदर? वो एक देश की सरकार के लिए, स्टेट के लिए कैसे थ्रेट हो सकता है? थ्रेट सिर्फ ये है कि हम सच बोलते हैं, उनको सवालों को जवाब नहीं है, तो उनको जवाब देने की बजाय आप उन्हीं आवाज़ों को बंद कर दो जेल के अंदर। मतलब वो आप आ, मार सकते हो, एक आदिवासी कार्यकर्ता को मारा गया, पांडु नरोटे को मारा गया, स्टेन स्वामी को मारा गया, प्रोफेसर जी एन साई बाबा को भी बिल्कुल एक तरह से डेथ एंड पे ले जाके उनको छोड़ा गया है। तो मतलब इस तरह से एक तरह से मतलब ये दिमागों को खतर, मतलब सुप्रीम साई बाबा के केस में भी यही बोला गया कि इनका जो दिमाग डेंजरस है, माइंड इज़ डेंजरस. तो कोई एक्टिविटी नहीं है, लेकिन आपका माइंड सोच रहा है, समझ रहा है, एक्टिव है, आप समझ रहे हो पॉलिसीज को, उनको क्रिटिक कर पा रहे हैं, जनता की आवाज़ बन रहे हो, तो वो आप मतलब वो दिमाग जो है खतरनाक है, उन दिमागों को जेल के अंदर भरना एक रास्ता है हमारी स्टेट के लिए।
मैम, अब वर्डिक्ट आ चुका है चुनावों का और जिस तरह से ये सरकार बहुमत से दूर हो गई है, तो क्या लगता है कि आप लोगों की बात सुनी जाएगी?
देखिए, ये मतलब ये तो जो सीटें आई हैं, बहुमत तो बीजेपी को नहीं मिला है, लेकिन ये बहुत सारे हथकंडे अपनाने के बाद ये इनका हाल है बीजेपी आरएसएस का। बहुत सारे कैंडिडेट्स को खड़े नहीं होना दिया गया, बहुत सारे कैंडिडेट्स को धमकी दे के, बहुत सारे लोगों को केस केस लगा के, बहुत सारे लोगों को जेल में डाल के इस इलेक्शन को जो है वो अफेक्ट करने की कोशिश की गई है कि हमारे खिलाफ कोई उठे नहीं। तो उसके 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 बाद जो ईवीएम मशीन्स है उसके अंदर भी धांधलेबाजी करने के बाद ये जो अगर हालात है तो हम समझ पा रहे हैं कि ये जनता की जो प्रतिनिधि सरकार नहीं है, अगर जो बनेगी भी, क्योंकि बीजेपी ने बहुत सारा धांधलेबाजी किया है और हम लोगों को इस इलेक्शन पे भी फेथ नहीं है जिस तरह से कंडक्ट किया गया है। लेकिन मतलब आने वाले टाइम में जिस तरह से लोगों का जवाब है इस इलेक्शन में एक तरह से दिख रहा है, मतलब प्रतिबिंब तो दिख ही रहा है, चाहे वो बहुत सारा धांधलेबाजी के बावजूद भी हम लोग देख रहे हैं कि बहुत सेटबैक तो है। तो आगे आने वाले टाइम में इनको जनता से बहुत मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। ये मंदिर मस्जिद लड़वाने वाला जो इनका जो एजेंडा है वो नहीं चलेगा। वो लोग मतलब जो इनकी पॉलिसीज़ को समझ रहे हैं और क्रिटिक कर रहे हैं और विरोध कर रहे हैं।
अच्छा, हमने हमेशा देखा है कि जो कुछ ऐसे लोग हैं जैसे राम रहीम जैसे लोगों को बेल मिल जा रही है, उनको पैरोल मिल जाता है जो कि कई तरह के बलात्कार मामले में जेल की सज़ा काट रहे हैं, लेकिन जो नागरिक संगठन है जो उनके लिए नागरिकों के लिए आवाज़ उठाते हैं, वैसे लोगों को बिल्कुल ही छोड़ा नहीं जाता है।
जी, हमारे प्रोफेसर हेनी बाबू हैं, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर इंग्लिश के प्रोफेसर हैं, इंग्लिश पढ़ाते हैं स्टूडेंट्स को, और आप आप सोचिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर एक इंग्लिश का प्रोफेसर होना है ना, और बहुत सारे और भी मतलब प्रोफेसर जी एन साई बाबा है, बहुत सारे और भी प्रोफेसर हैं, वकील है, तो एक तरह से वो बहुत ही रिस्पेक्टेड लोग हैं जिनको अंदर डाला गया। लेकिन जिनके ऊपर हज़ारों मतलब महिलाओं के बलात्कार का आरोप है, मतलब मर्डर का आरोप है, उनको पैरोल मिलती है। वो एक तरह से ये है कि उनको उनको पैरोल इसी कारण से मिली ताकि वो अपने मतलब जनता को बेवकूफ़ बना के उनको बोलें कि बीजेपी को आप वोट दो। सीधा सीधा इसका यही मतलब और कोई मतलब नहीं। और हम लोग ये समझ पा रहे हैं कि उसको पैरोल इलेक्शन के पहले मिल जाती है और उससे पहले भी उसको बहुत बार मतलब पैरोल क्या, उसको सजा सजा सही सजा ही ख़त्म कर दी उसकी कि ये मतलब सारे आरोप झूठे हैं और वो उनको रिहा कर दिया गया। पैरोल तो उसको बहुत बार मिली है ना।
हम्म पैरों से बहुत
तो इस तरह से मतलब ये मतलब आम जनता के साथ धोखा है, जो आम जनता के ऊपर, महिलाओं के ऊपर, जो मजदूरों किसानों के ऊपर इतना हमला करके जो लोग इतने गुनाह किए हुए हैं उनको छोड़ दिया जा रहा है। और हमारी जो आवाज़ बन रहे हैं, जो प्रोफेसर हैं, स्टूडेंट हैं, वकील हैं, जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, उनको जेल में बंद किया जा रहा है, जो इस देश के बहुत ज़्यादा मतलब काबिल लोग हैं उनको जेल में बंद कर दिया जा रहा है।
MODI सरकार में लगातार संवैधानिक संस्थाओं पे हमले होते रहे, उनके आ, मतलब जो मूल्य हैं उनको जो एक तरह से काफ़ी उसमें क्षरण किया गया, काफ़ी कमी की गई है। क्या लगता है कि जिस तरह के अब परिणाम आए हैं तो उसमें कुछ कमी आ सकती है, जिस तरह से सिस्टम मनुवाद मनुवादी सिद्धांतों को लेके, आरक्षण को लेके, संवैधानिक सिद्धांतों को लेके हमले कर रही थी, तो अब क्या आपको ऐसा लगता है कि उसमें अब इस रिजल्ट के बाद कमी आएगी?
देखिए, इसका एक ही रास्ता है जो किसान आंदोलन का रास्ता था। ये लोग जो कानून लेके आए और जो बहुत बड़ी संख्या में जो जनता है वो सड़कों पे आई और तब तक नहीं हिले जब तक ये लोग वापस नहीं लिए उस कानून को। और यही रास्ता आगे भी है, मतलब ये चाहे चुनाव के अंदर चाहे जितना धांधलेबाजी करके, जोड़ तोड़ करके, गठजोड़ करके सरकार बना भी ले, लेकिन ये सफल नहीं होगी।
चलिए, आपने हमसे बात की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो हम बात कर रहे थे राजवीर कौर से, जिन्होंने इस सरकार को लेके अपनी बात अपनी रखी और यूएपीए कानून को लेके जो है जिस तरह की बातें हैं कि किस तरह किस तरीके से ये गैर कानूनी काम करता है, उसको लेके उन्होंने अपनी बात रखी। क्या है आपकी राय इस पूरे बातचीत पे? आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। मैं रंजय कुमार, कैमरामैन आशीष के साथ, Janhit Awaz. धन्यवाद।